खल्दी में लगातार दबाव देखने को मिल रहा है दरसल पिछले चार महीनों से लगातार गिरते एक्सपोर्ट और नई फसल अच्छा रहने के अनुमान से हल्दी पर दबाव आया है हल्दी में गिरावट की वज़े की बात करें तो निर्यात खटने से कीमतों पर लगातार दबाव बना है निर्यात में पिछले चार महीनों में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है अगस्त में हल्दी के निरियात में 11 फीसद की कमी दर्श की गई थी जबकि नई फसल 15-25 फीसद अधिक रहने का अनुमान लगाया गया है बारिज से फिलाल कोई बड़े नुकसान की अशंका नहीं है हलाकि चालू सीजन में हल्दी की अच्छी बॉआई बड़ी है 2021-22 सीजन में बॉआई में 11.2 फीसद की बड़ उतरी हुई है चानकारों की माने तो हल्दी में आ रही गिरावट के अंदर फिलाल खरीदारी के मौके ढूणने चाहिए आगे आने वाले दिनों में तोहारी सीजन के चलते हल्दी के कीमतों में एक उच्छाल देखने को मिल सकता है